नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 4 अक्टूबर 2023 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, शोभन नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, वर्षा ऋतु है, भाद्रपद महीने की कृष्ण पक्ष की छठवीं तिथि है, नक्षत्र रोहिणी है, योग सिद्ध है। दिन का जो करण है वह ग्रह है और जो रात का करण है वह वनी है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर छियालीस मिनट से लेकर बारह बजकर पंद्रह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से लेकर बारह बजकर उनतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से लेकर एक बजकर चौवालीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर अड़तालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। आज किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ग्रह योग देखे नहीं जाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का संपूर्ण राशिफल। सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। उसी प्रकार आज के दिन कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट होते हुए भी नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो आपके ऊपर हावी हो सकते हैं। छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। हालांकि वो मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है, लेकिन आपको खुद पर कंट्रोल करना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है। बहुत ही अच्छा दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। उसमें का जो भी महत्वपूर्ण काम है वो भी आप हाथ में ले सकते हो। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे। लेकिन आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है। लेकिन स्वास्थ्य की समस्याएं ज़्यादा देखने मिल सकती है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार आपके जो खर्चे रहेंगे उस पर नियंत्रण रखना आवश्यक होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। जो गर्भवती महिला है मिथुन राशि की, उन्होंने भी स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े रिस्क आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। लेकिन घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार भी होने की संभावना ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी खबर आज के दिन आपको मिल सकती है। उसी प्रकार आपके काम की वाहवाह भी हो सकती है। लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर आप कोई निर्णय लेते हो तो उससे रिलेटेड प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आने की संभावना आने वाले दो से तीन दिनों में ज़्यादा बन रही है। आपके जो भाई बहन हो, होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। काफी महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज आपका कॉन्फिडेंस काफी अच्छा देखा जाएगा। थोड़ा घूमना फिरना भी हो सकता है। लेकिन आज का जो दिन या फिर आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो खर्चे रहेंगे, जो स्पेंडिंग रहेंगे, उस पर कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। अनपेक्षित आपके जो खर्चे हैं वो ज़्यादा हो सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में भी आपको ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं आज आपके सामने आ सकती है। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपकी जो एनर्जी है वो बहुत ही ज़्यादा देखी जाएगी। एरोगेंसी जो कि आप में नहीं रहती वो देखी जाएगी आने वाले दो से तीन दिनों में। तो थोड़ा सा खुद पर कंट्रोल करना आवश्यक होगा। आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। और आप के और अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी जो हारमोनी है वो बहुत अच्छी देखी जाएगी। लेकिन आने वाले दो से तीन दिनों में आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। उसी प्रकार आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के लोन लेना या फिर महत्वपूर्ण डिसीजन लेना आपको टालना होगा। आपके जो अंदाज है वो चूक सकते हैं आने वाले दो से तीन दिनों में। थोड़ा सा आप मिसगाइड होने की संभावना या फिर आपके साथ चीटिंग वगैरह होने की संभावना भी काफ़ी ज़्यादा बन रही है। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। जो भी आपका कार्यक्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। स्वास्थ्य की समस्याएं थोड़ी सामने आ सकती है। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो मित्र परिवार होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर खींचातानी हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। शुभ फलदायी भी साबित होगा। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो आप दोनों में जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। वो तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है, ध्यान रखिए। आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। आने वाले दो से तीन दिनों में घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। ऐसे निर्णय छोटे हो या बड़े आपके जीवन की दिशा बदल दे, इस प्रकार के निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। लेकिन आज का जो दिन है जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से बीतने वाला है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। आज के दिन आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं, वो पूरे होते हुए नजर आएंगे। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। सबसे महत्वपूर्ण बात, आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं सामने आ सकती है। तो दोस्तों ये था दिनांक 4 अक्टूबर 2023 का संपूर्ण राशिफल। आपको राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है brahmandsiddhi astro इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।